नमस्ते दोस्तों मैं साना खान चीया इंडर्प्राइस कंपनी अम्दाबद गुजरात चेहूं जैसा कि आप लोग सब चानते हैं कि हमारी कंपनी मैनॉफेक्चिंग कंपनी है हम लोग अलग तरा के मशीने बनाते हैं आज मैं आप लोगों के लिए दो डाई वाला फुल्ली यानि प्योर सर्चिकल कॉटन यूज करते हो ठेक है अभी इस मशीन के अंदर आप अफवाइट कॉमबर कॉटन भी यूज कर सकते हो जैसे कि आप देख रहे हो यह रोल है जो कॉमबर कॉटन में भी अफवाइट कॉटन में भी चलता है आई एमस की प्रोसेस आपको दिख कॉटन के लिए लगानी है इस तरह से मशीन अपका काम करेगा कि ने कि दोस्तों इसर्चिकल जितनी प्यारी बत्ती घिरती है उतने प्यारी से बिडिए कि कितना अच्छा फिनेशिंग के अफपने फिनेश् Parliament में आता है जिसा सेमी मशीन में जो हम कॉटन यूज करते हैं अब वह वाला कॉटन हम आटोमेटिक मशीन के अंदर भी यूज कर सकते हैं देखिए आए यह मैं आपको इसकी विक्स बताती हूं इसका गुड़ फिनिशिंग प्राड़िक बताती हूं देखिए इसकी स्पीट काफी से जाए इसकी स्पीट काफी से जाए पर भी हमने है इसे में अपको चार्ड़ दिखाती हूं देखिए हमारा चार्ड़ वाला मशीन है फुली ऑटोमेटिक चार डाय वाला जिसमें चार बत्ती एक साथ निकलती है ठीके यह उसकी अन-फ स्वीच है और यह सारा है उसके पर जो कॉटन है वो भी यूज कर सकते हूं देखिए कॉटन दो तरह से है यह प्यॉर सर्जिकल है और यह आफ वाइट कॉटन है यह हमारा ऑद्वाला दुसरा मशीन है घहता है कि कि अड़के यह एक मौला मसिन दिसंवाज हमारे घंच वाली मशिन भी बना दीये लौगले मशिन मैं इस मसीन के अंदर आप दो तरह से काम उसक्ति एप समीन कि यूज़ कर सकते हो among से बत्ती बझती हो झार्टन हो जाएका की या का में इसे नहीं काम करना है तो आप इस तरह से इस मशिन के अंदर इस तरह से कटर लगा दोगे तो यह फुली ऑटोमेटिक हो जाएगा इसके अंदर पूरी सब तरह से बड़ी चोटी हर टाइप की सैटकर सकते में भी जिस तरह हमने राउंड वाले मसीन में कहें आज़ कॉर्ड़ कि आप करते हो तो कमनी के साथ कलर पैकेजिंग किया हुआ माल लेती है ज़दा जानकारी के लिए मेरे दिये हुए नमबर पर कॉल कर है एंक यू